अरसना वली तीन पॉइंट दो का पहला कुश्चन हल करेंगे इन समस्याओं में रैखिक समिकरणों के यूंग बनाए और उनको ग्राफिय बधी से हल किजिए तो हम लोग ब्लैक बोड पे हल कर रहे हैं कोई ग्राफ की कॉफी तो है नहीं तो इसलिए इसमें दो कंडिश्चन बनेगा रयकेकियूंग बनेगा रैकेक समिकरणों का जोड़ा तो दो समीकरण बन जाएगा और दोनों शमिकरणों में हम लोगों को ये क्लियर कर देना है कि कोई ऐसा यक्सा और वाई का मान जो भी है ज्यातरासी उसका कोई ऐसा मान ऐसी वैलू जो दोनों एकोशन को साटिस्फाइट करें चलिए आए देखते हैं क्या लिखा है कच्छा 10 के 10 विद्यार्थियों ने गडित की एक पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो तो प्रत कि माना लड़कों की संख्या यक्स अधा लड़कियों की संख्या वाई अधा लड़कियों की संख्या वाई कि अपके आए पुल लड़के कितने हैं दस है मतलब दोनों को जोड़ा जाए लड़कियों लड़कियों की संख्या मिला करके पुल जोड़ा जाए तो कुल विद्यार्थी कितने हैं 10 है न हम लोग लिखेंगे खुल विद्यार्थी एक्स प्लस वाई इक्वल टू टेन यह बन गया समिकर फस्ट दूश्रा क्या कहरा है प्रस्ना अनुशार प्रस्न का रहा है कि लड़कों की संख्या से चार अधीक है लड़कियों की संख्या चार अधीक है मतलब एक्स बराबर वाई तो अब य चार जादा है तो य में से वाली रह्खिक समीकाड़ों के अनेक हल अनन्द होते हैं तो हम लोग क्या करेंगे समीकाड एक्षे एक से जब देखेंगे तो क्या हम लेगा एक्स प्लस वाई इक्वल टू हमारा है तेन तो य पराबर क्या होगा टेन मैंनस एक्स कि ऐसे यूँ रख बनाया जाए ग्रॉफ एक बार हम चेक कर लें है कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है पूद्या कि इसमें फ्रेम में नहीं आ रहा है इधर कर लेंगे की एक्स ओर वाई का मान जो लिखना है पुपल लेधे हैं कि अधिक्तम्म मैंस में थीन भेलो लेंगे कि ठीक कि एक हो जाएगा यह वाई हो जाएगे और एक निर्देसांग बनेगा नीचे तो य सी ऐसांगे अग नीच matt आप यहां X मान आप free हैं कुनी तुछ बहु applied as kron. 0 प्लस-1 less-2 ऐसे अनन्द तक अपलोंग जासकते हैं कुछ mieć सकते हैं जो आपका मन के कर्अब लखेंगे उसे के कॉ ऐसे बनता जाएगा आपका । यो hy मान सात हो जाएगा फिर चार रख देगे, एक्स का मान तो 6 हो जाएगा, ऐसे, समिकर 2 ले लेते हैं हम लोग, कुमारे पास समिकर 2 है, यह, समिकर 2, समिकर 2 से देखते हैं हम लोग, तौफ य बराबर, एक्स प्लस पूर, अले, दी है न, Y equal to X वाला शुकर आइसे इसका भी X और Y का मान निकलेगा अब यहां X का मान जो मानेंगे उसके एक मानेंगे तो पहांच आएगा Y का मान और X का मान अगर 2 मानेंगे तो य का मान कितना आएगा चार और दो छे, X कामा लगर 3 मानेंगे, तो खाइक मान 4-3-7, अब 3 कामा 7 इसमें भी है, और 3 कामा 7 इसमें भी है, दोनों समिकरणों में 3 कामा 7 मिल रहा है, लोग स्क्रीन साट ले लिए थोड़ा सा मिल डालेंगे हम, तो यह equation बन गया हमारा, यह और यह, अब दोनों समिकर है उसके कार्णिंग इंटो 10 तो आए बराबर 10 मैनस X इससे जब हमने हल किया तो हमें X और Y के मान क्या मिले यह मिला 2,8 3,7 और यह 4,6 तो इसका जो बिंदू का नर्दिशांग बनेगा वो नर्दिशांग बनेगा X कामा Y मतलब 2 कामा 8 फिर 3 कामा 7 बन जाएगा फिर 4 कामा 6 बन जाएगा यह ऐसे दूश्रा वाला हमारा यहां बने है न चलो अभी ग्राफ कीचेंगे X बनाएंगे X और Y अच जिसमें य अच पर मैक्समम कितना है आठ है न तो य अच पर मैक्समम आठ दर्श आएंगे और X अच पर मैक्समम बान दोनों में जो है वो थर्ट त्री 4 है तो हम लोग 4 तक लेए X अच है इस पर पहले प्रधिरसित करेंगे यह जीरो मुल बिंद छे जितना माने एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, शाद, इसके आगे बढ़ा सकती है, वाई अच्छा है, माइनस भी आप ले सकते हैं, बट माइनस यहां ध्रसाना नहीं है, क्योंकि किसी लड़कों की संख्या माइनस नहीं हो शक्ती, चलिए तो फाईले समिकर्ण से हम लोग यह समिकर्ण फस्था इससे दर्साएंगे, तो दो कामा अड़, दो कामा अड़ यहां जाएगा, फिर तीन कामा शाथ, तीन इसके सामने और सात के सामने, तो यह यू जाएगा न 3 कामा सात यह चार कामा छे चार इसके सामने छे इसके चार कामा छे यह सिद्धी रेखा की चेंगए हम लोग सिद्धी रेखा जा रहे इत figuring अब क्या है यह किसनी एक्स प للस रोई यह समीकार एक्स पलस य हाँ जहां पर शेरी विंदू होती है वहीं समीकान का हल होता है इक्वल टू 10 दूश्रा समीकान हमारे पास यह है तो 1 कामा 5 X पर 1 जाएंगे और Y पर माच 1 कामा 5 यह हूँ 1 कामा 5 यह बनेगा फिर 2 कामा 6 X पर 2 Y पर 6 यह यहां बन जाएगा X पर 2 कामा 6 Y बन जाएगा फिर क्या 3 कामा 7 तो Y जाएगा न फिर यह बन जाएगा X CD रेखा 3 कामा 7 हो गया फिर क्या है 2 कामा 6 यहां गया और 1 कामा 5 यह बना हो गया 2 कामा 6 यह हो गया 1 कामा 5 यह हो गया ठिक तो मेरे प्यारे साथियों जहां एक दूसरे को परचेत करें यह बना y equal to x plus 4 जहां एक दूसरे को परचेत करें वो हल हो गया अगर वीडियों अच्छा लगा हो तो like वा subscribe जरूर करें अन्य ग्रूप में भी share करें